भंडारे वाला प्रसाद यानी हलवा कैसे बनाते हैं ये आज हम सीखेंगे। सभी लोग उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे और सोचेंगे कि इतना परफेक्ट, इतना कलर वाला और बिल्कुल दानेदार रसीला हलवा घर में कैसे बनाया। तो चलिए फटाफट से हम देख लेते हैं कि इसके लिए हमें क्या-क्या ट्रिक यूज़ करनी है और इतना परफेक्ट हलवा बनाने के लिए हमें क्या-क्या यूज़ करना है। नमस्कार दोस्तों, PRITI GUPTA KITCHEN में आपका स्वागत है। इसके लिए हम लेंगे सूजी। तो आपके पास जो भी सूजी हो ये एकदम बारीक वाली है, अगर नहीं है तो आप मिक्सी में थोड़ा उसको पीस लीजिए। measurement के लिए हम सेम कटोरी का यूज़ करेंगे। तो एक कटोरी हमने ली है सूजी, एक कटोरी शुद्ध घी और एक कटोरी शक्कर। तो शक्कर को मैंने इसी कटोरी से नाप लिया है। बाद की प्रोसेस मैं और बताती जाऊंगी। एक कढ़ाई लेंगे और उसमें अभी हमें ये पूरा घी नहीं डालना है, हम थोड़ा-थोड़ा करके घी डालेंगे। जैसे जैसे ज़रूरत लगेगी हम घी का यूज़ करते जाएंगे। घी बहुत अच्छे से गर्म कर लेना है। तो ये देखिए सूजी डालते ही एकदम उबाल सा आ रहा है, बबल्स आ रहे हैं। तो हमें घी को इतना ही गर्म करना है ताकि सूजी कढ़ाई में जाते ही फूलने लगे। अब इसको हम बिल्कुल लो फ्लेम पर लगातार चलाते रहेंगे ताकि इसकी सिकाई भी बहुत अच्छी होगी। अगर आप बिल्कुल ठंडे घी में ये सूजी डाल देंगे तो वो एकदम फूलेगी नहीं और एक खिली खिली नहीं बनेगी, बाद में ना बिल्कुल चिपचिपी सी रहेगी। जब तक हमारा सूजी सिक रही है, एक दूसरे पैन में हम ले लेते हैं सेम कटोरी से तीन कटोरी पानी और डाल देंगे एक चम्मच घी। तो मैंने इसी घी से यूज़ किया है, अलग से यूज़ नहीं करना है। और कलर के लिए डाल दिया है मैंने फ्रूट कलर। आप चाहें तो केसर के धागे भी यूज़ कर सकते हैं। सूजी को हम बीच-बीच में चलाते जाएंगे, अच्छी तरह से सेकते जाएंगे इसको। अब ये एक सीक्रेट चीज़ है, ये है बेसन। तो एक चम्मच हम बेसन डालेंगे। हलवाई लोग इसको ज़रूर यूज़ करते हैं, इसलिए उनका हलवा इतना खिला खिला और इतना कलर वाला बनता है और स्वाद भी बहुत अच्छा आता है। अगर आप बेसन यूज़ नहीं करना चाहते तो एक चम्मच गेहूं का आटा यूज़ कर सकते हैं। तो ज़्यादा नहीं डालना, हमने एक कटोरी सूजी ली थी तो एक चम्मच ही हमने यहाँ आटा, बेसन का आटा यूज़ किया है। ये लिए है मैंने ड्राई फ्रूट्स। अब ये इसका पिस्ता का इतना ग्रीन कलर कैसे आया है ये मैं आपको बताऊंगी। तो पहले तो जो जो आपको पसंद हो ड्राई फ्रूट्स आप इधर इसी स्टेप पर डाल लेंगे ताकि हमें उसको अलग से फ्राई ना करना पड़े। हलवाई लोग भी इसी में ही डाल देते हैं, वो लोग कभी अलग से फ्राई नहीं करते उसे। पिस्ता का इतना बढ़िया कलर इसलिए आया है क्योंकि मैंने पिस्ता को थोड़े गर्म पानी में उबाल लिया था और जब वो थोड़े गल गए थे तो उसका ऊपर का छिलका उतार लिया था और अंदर इतना ग्रीन कलर हमें मिल गया है। तो आप भी इसी प्रोसेस को यूज़ कीजिए तो आपके पिस्ता भी एकदम परफेक्ट ग्रीन कलर के लगेंगे।
अब इसमें डालेंगे हम इलायची का पाउडर ताकि इसके फ्लेवर और अच्छा आए, टेस्टी लगे। अगर आपको पसंद है तो आप थोड़ा सा इलायची का पाउडर इसमें ज़रूर ऐड कीजिए। इसको हम लो फ्लेम पर सेकते जा रहे हैं तो ये देखिए ये बहुत अच्छे से सिक रहा है। इसमें हल्के हल्के अब बबल्स आने लगे हैं। इसकी सिकाई बहुत अच्छे से हो गई है। अब इस स्टेज पर हम अपनी गैस को बंद कर देंगे और पानी को उबलने रख दिया है। इसको फटाफट से हम उबाल लेते हैं हाई फ्लेम पर। और इसको मैंने फिर से थोड़ा ठंडा हो गया था तो फिर चला लिया है इसको और अच्छी तरह से हम इसको फैला लेंगे। ड्राई फ्रूट्स हमारे बहुत अच्छे से क्रंची हो गए हैं, सिक गए हैं, कलर भी बहुत अच्छा आ गया है। अभी हम जो अपने पानी उबलने रखा है जब वो डालेंगे और अच्छा कलर आएगा। गैस का फ्लेम इस स्टेज पर मैंने बंद कर दिया है। पानी में उबाल आ चुका है तो बहुत थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी ऐड करते जाएंगे, नहीं तो इसके छींटे आपके ऊपर आ सकते हैं, तो थोड़ा ध्यान से डालिए आप। इसको चलाते जाएंगे एक हाथ से और पानी को भी हम लगातार डालते जाएंगे। इससे क्या होगा कि सूजी में एकदम रवा उठ जाएगा और बहुत दानेदार हमारा हलवा बन के तैयार होगा। ये मैंने पूरा पानी इसमें डाल दिया है। गैस का फ्लेम अब ऑन कर देंगे हम और इसी स्टेज पर हम डाल देंगे शक्कर, क्योंकि हमारी सूजी भी गर्म है और गर्म पानी डाला था तो हमारी शक्कर बहुत जल्दी मेल्ट हो जाएगी। लगातार चलाते रहेंगे इसको। अगर आप ठंडा पानी डालेंगे तो वो हलवा थोड़ा चिपचिपा बनेगा और अगर आप गर्म पानी इस तरह से जो मैंने बताया है उस तरह से यूज़ करेंगे तो हमारा हलवा शाम तक भी एकदम नरम और रसीला बना रहेगा। तो इस स्टेज को आप ज़रूर फॉलो कीजिए गर्म पानी वाला। देखिए हमारा हलवा बनकर तैयार हो गया है, एकदम रसीला, परफेक्ट कलर वाला, एकदम दानेदार और शाइनिंग भी बहुत अच्छी आई है और तरी में बिल्कुल नहीं चिपका है, बिल्कुल नहीं लगा है। आप देख रहे हैं बिल्कुल हलवाई स्टाइल में हमारा हलवा बनकर तैयार हुआ है। अब जो घी बचा है आप चाहें तो उसको डाल सकते हैं, तो मैंने बिल्कुल थोड़ा सा घी और डाल दिया है ताकि शाइनिंग और अच्छी आए। देखिए कितना बढ़िया हलवा हमारा बनकर तैयार हो गया है। गैस का फ्लेम अब हमने बंद कर दिया है। एकदम दानेदार, रसीला, परफेक्ट कलर वाला, बिल्कुल हलवाई स्टाइल जो लंगर या भंडारे वगैरह में मिलता है बिल्कुल वैसा ही हलवा हमारा बनकर तैयार हो गया है। अगर रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिए और मेरे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाना नहीं भूलिए ताकि मैं डेली रेसिपी डालती हूँ आपके पास उसका नोटिफिकेशन डेली पहुँच जाए। आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।